मुझे लगता है कि चार मैचेस में दो India ज़रूर जीतेगी और एक मैं बेनिफिट ऑफ डाउट देता हूँ, क्योंकि जब टीम हार जाती है तो उनका खेलने का तरीका बदल जाता है।
Kapil Dev ने की थी 2-1 से Border Gavaskar Trophy जीतने की भविष्यवाणी और टीम India ने उसी मार्जिन से ऑस्ट्रेलिया को याद दिला दी उनकी ही नानी। नरेंद्र मोदी स्टेडियम की पिच में निकला फ्लॉ और पांच दिन मैच खिंचने के बाद भी चौथा टेस्ट हो गया ड्रॉ। तीन साल के बाद खत्म हुआ कोहली की खराब फॉर्म का पैच और एक सौ छियासी रन मारकर विराट बन गए man of the match. Ashwin और जडेजा ने ऑस्ट्रेलिया बैटिंग को कर दिया फ्रीज और बेहतरीन परफॉर्मेंस के साथ दोनों बन गए मैन ऑफ द सीरीज। इस जीत के साथ India वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में भी पहुंच गया है और अब India और ऑस्ट्रेलिया सात जून को ओवल के मैदान पर वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जीतने के लिए भिड़ेंगे। कैसे ड्रॉ के बाद भी India पहुंची WTC Final में, कौन रहा Border Gavaskar Trophy का सबसे बड़ा हीरो और कौन बना Border Gavaskar Trophy का सबसे बड़ा Zero, सब बता रहा हूं इस वीडियो में। India और ऑस्ट्रेलिया के बीच चौथा टेस्ट ड्रॉ हो गया और इसी के साथ टीम India ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर दो एक से Border Gavaskar Trophy जीत ली। लेकिन इस जीत की खुशी में और स्वाद तब आया जब न्यूजीलैंड ने श्रीलंका को उसी दिन दो विकेट से हराकर India का वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल का टिकट कंफर्म कर दिया। India को वैसे खुद से WTC Final में पहुंचने के लिए ऑस्ट्रेलिया को तीन एक से हराना था, पर क्योंकि इस मार्जिन से India जीत नहीं पाई तो India को WTC Final में पहुंचाने की सारी जिम्मेदारी आई न्यूजीलैंड के ऊपर कि उन्हें किसी भी तरह श्रीलंका से दो टेस्ट की सीरीज टू जीरो से नहीं हारनी है। श्रीलंका ने भैया जोर तो बहुत लगाया, लेकिन केन मामा सॉरी केन विलियमसन और डैरिल मिचेल की दोनों इनिंग्स में जबरदस्त पारी की मदद से मैच की आखिरी बॉल पर न्यूजीलैंड ने श्रीलंका को हराकर India को WTC Final में पहुंचा दिया।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
अब बात करते हैं Border Gavaskar Trophy के हीरो की। पहले मैच में जबरदस्त सेंचुरी मारकर कप्तान rohitsharma ने जो आग लगाई थी वो चौथे टेस्ट तक आते आते थोड़ी ठंडी हो गई। दूसरी तरफ पहले मैच से ठंडे ठंडे चल रहे viratkohli ने आखिरी टेस्ट में जबरदस्त सेंचुरी मार के इंडियन क्रिकेट फैंस को रिलीफ दे दिया। लेकिन जिन तीन प्लेयर्स ने पहले टेस्ट से लेकर चौथे टेस्ट तक बढ़िया परफॉर्मेंस दिया वो रहे रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल और रविचंद्रन अश्विन। अक्षर पटेल को वैसे जडेजा और अश्विन के चक्कर में पूरी सीरीज में ज्यादा बॉलिंग नहीं मिली, लेकिन बैटिंग में अक्षर पटेल ने अच्छे अच्छे बैट्समैन को पीछे छोड़ दिया। पहले टेस्ट में चौरासी, दूसरे में चौहत्तर, तीसरे में दोनों इनिंग्स में नॉट आउट और चौथे में उन्यासी। अक्षर पटेल ने हर मैच में बैट से India को टेंशन से निकाला और जो काम पूरी सीरीज में India के टॉप ऑर्डर को करना था वो अक्षर पटेल ने कर दिखाया। लेकिन मैन ऑफ द सीरीज बने रविचंद्रन अश्विन और रविंद्र जडेजा, जिन्होंने अपनी बॉलिंग और बैटिंग दोनों से ऑस्ट्रेलिया के होश उड़ा दिए।
जडेजा ने पूरी सीरीज में ऑस्ट्रेलिया के 22 विकेट उखाड़े और बैटिंग में एक हाफ सेंचुरी के अलावा ज्यादातर इनिंग्स में वो पांचवें नंबर पर बैटिंग करने उतरे। अश्विन वैसे बैट से बहुत ज्यादा कमाल तो भैया देखो दिखा नहीं पाए, लेकिन यूजफुल कंट्रीब्यूशन तो उन्होंने दिए। अश्विन ने पूरी सीरीज में ऑस्ट्रेलिया के 25 विकेट लिए। क्या जडेजा और अश्विन को मैन ऑफ द सीरीज मिलना ठीक था, या आपको लगता है कि अक्षर पटेल को भी इस ज्वाइंट वेंचर में शामिल किया जाना चाहिए था? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता दो।
बात तो सही है। <laughs>
और अब बात करते हैं Border Gavaskar Trophy के सबसे बड़े Zero की। चार टेस्ट की सीरीज दो एक से जीतने के लिए India को कभी ना कभी हर प्लेयर से सपोर्ट मिला, सिवाय एक आदमी के, केएल राहुल। टीम India ने पहले दो टेस्ट की प्लेइंग इलेवन में केएल राहुल को मौका दिया और बढ़िया फॉर्म में चल रहे शुभमन गिल को नहीं खिलाया, लेकिन केएल राहुल की फॉर्म तो उनसे इतनी रूठी कि तीन बैटिंग मौके में केएल राहुल सिर्फ 20, 17 और एक रन का स्कोर बना पाए। सोशल मीडिया पर बवाल क्रिटिसिज्म के बाद केएल राहुल को तीसरे और चौथे टेस्ट से ड्रॉप किया गया और उनकी जगह टीम में आए शुभमन गिल ने चौथे टेस्ट में 128 रन की बेहतरीन पारी खेलकर केएल के टीम सिलेक्शन पर फिलहाल के लिए फुल स्टॉप लगा दिया है। वैसे लोग इस सीरीज में India के विकेटकीपर रहे केएस भरत की परफॉर्मेंस से भी खुश नहीं है, पर केएल राहुल के प्रति गुस्से के सामने केएस भरत बच निकले और केएल राहुल रहे Border Gavaskar Trophy के सबसे बड़े Zero.
गजब बेइज्जती है।
तो ये था Border Gavaskar Trophy का निचोड़। आपको क्या लगता है कौन रहा Border Gavaskar Trophy का सबसे बड़ा हीरो और कौन था सबसे बड़ा Zero? कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिखकर ये बात बता दीजिए। मेरा नाम है Chayan Rastogi और Uncut पर cricket की बातें आपसे करने के लिए तारा सितारा आवारा तो आते रहेंगे। तो अगर आपने अभी तक Uncut को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर लो और देखते रहो Uncut.